Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज जो है हम लोग एक नया न्यूज़ आर्टिकल लेके आए हैं। अब इसमें हुआ क्या है, देखिए इंडिया और सिंगापुर ने अनाउंस किया है कि वो अपने जो इंडिया का जो UPI सिस्टम है और जो सिंगापुर का PayNow fast payment system है, इन दोनों को अब लिंक कर रहे हैं to for enhancing cross border जो आपके पेमेंट्स होने वाले हैं। ठीक है, UPI जो है आप जानते हैं हमारे यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है पेमेंट सिस्टम, और वहाँ का जो है वो PayNow है, और इन दोनों ने कोलैबोरेशन कर लिया है। अब जो है ये अभी फंक्शनल नहीं हुआ है, ये फंक्शनल हुआ है आपको होगा आपके जुलाई 2020 मतलब 2022 से, ठीक है। लेकिन अभी जो है ये इन्होंने ये पैक्ट कर लिया है। अब ये न्यूज़ हम लोग एग्जैक्टली है क्या, देखिए आरबीआई जो है, आरबीआई है यहाँ का हमारा जो पूरा मॉनेटरी पेमेंट जो जितना भी पेमेंट रेगुलेशंस होता है वो आरबीआई देखती है। वैसे ही वहाँ पर सिंगापुर में है monetary authority of Singapore, MAS बोलते हैं। On Tuesday announce the project to link their respective fast payment systems, ठीक है, and the linked interface is expected to be operationalise by July 22, ठीक है, यानी जुलाई से जो है आप इस पेमेंट सिस्टम का यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें है क्या, देखिए यहाँ पर जैसे UPI PayNow लिंकेज जो है यहाँ पर क्या करेगी, यूज़र्स को जो है ईच सिस्टम, जो कि UPI के भी जो यूज़र्स है वहाँ पर जो आपके PayNow के जो यूज़र्स होंगे, ठीक है, वो क्या करेंगे आपस में जो है फ़ंड ट्रांसफ़र कर पाएंगे विदाउट एनी चार्जेस। देखिए ऐसे जो इंटरनेशनल फ़ंड ट्रांसफ़र्स होता है, जो आपके जो, जो मीडिएटर्स होते हैं उनका चार्ज जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। इसी कारण जो, जो ट्रांजैक्शंस होता है उसमें बहुत सारे यहाँ पर आप जानते होंगे जो इंटरनेशनल फंड ट्रांसफ़र आप करते हैं तो उसमें जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है अपना सर्विस चार्ज जो है वो उसको वो कट कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है ये लो कॉस्ट होगा फंड ट्रांसफ़र, और जैसे आप UPI पेमेंट जो एक लोकल रेसिडेंट को इंडिया के करते हैं सेम वैसे ही आप वहाँ पर वहाँ करके किसी रेसिडेंट को कर सकेंगे, ठीक है। अब देख लेते हैं, यू देखिए आपने UPI जो है आप ऑलमोस्ट सब लोग यूज़ कर रहे हैं, तो UPI हम लोग कैसे यूज़ करते हैं। UPI क्या है आपका यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये जो है आपको एक वर्चुअल आईडी क्रिएट करके देता है, जिसको हम लोग क्या उसको वर्चुअल पेमेंट एड्रेस भी बोलते हैं, ठीक है, वीपीए बोलते हैं। अब इसमें होता है क्या है कि बहुत सारे ऐप्स हैं, फ़ोनपे, पेटीएम, भीम, भीम जो है वो एनपीसीआई का ही है, ठीक है। इन सब ऐप्स में क्या करना रहता है, आपको जाके अपना अकाउंट बनाना रहता है, आपको अपना बैंक ऐड करना रहता है, और आपको वही मोबाइल डा-, डालना रहता है, मोबाइल नंबर जो कि आपका लिंक्ड है विथ बैंक। फिर बैंक जो है वो रिवर्ट करती है, आपको ओटीपी देके आपको वेरीफाई करती है कि नहीं आप ही वही यूज़र हैं। और उसके बाद जो है आप ऐप में क्या कर सकते हैं, अपना एक UPI आईडी जो है आप क्रिएट कर सकते हैं कि कोई भी पेमेंट आप करेंगे तो आपको बस ये UPI आईडी जो है इसमें डालना है, UPI आईडी या UPI पिन जो है आप उसको उसमें डालना है, और आपका जो UPI आईडी है उसको उसके उस, उस आईडी पर जो है वो कोई भी जो है आपको पैसा भेज सकता है, या तो आपके नंबर पर भी भेज सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या हो जाता है, UPI से आपको क्या सहूलियत हो जाती है कि आपको जो है एक्चुअली अपना बैंक अकाउंट या I F, I F S C code जो होता है वो किसी को देना नहीं पड़ता है। अगर आपको डायरेक्टली अपने बैंक में पैसा चाहिए, आपको सिर्फ क्या करना है, उसको अपना UPI आईडी देना है, या तो आप अपना फ़ोन नंबर भी दे सकते हैं, ठीक है। आप देखिए UPI supports both person to person और पर्सन टू मर्चेंट, ठीक है। पर्सन UPI जो आप जानते हैं हम हर जगह मर्चेंट को पे करने के लिए भी यूज़ करते हैं। जैसे अब आप अगर आप पेट्रोल अगर आप पेट्रोल लेने गए हैं तो वहाँ पर भी आप UPI से पेमेंट कर सकते हैं। बहुत जगह आप है जो आप मर्चेंट्स को भी पे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है बहुत अच्छा सिस्टम है इंडिया में जो ऑलरेडी फंक्शनल है।
अब PayNow देखिए वहाँ पर क्या होता है सिंगापुर में, वो भी कुछ ऐसा ही मिलता जुलता सिस्टम है, उनका भी जो है यही है कि बैंक अकाउंट्स को जो है वो हर जगह देने का ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर भी ये एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र सर्विस है जो कि आपको अलाउ करता है फंड्स इंस्टेंटली, मतलब इंस्टेंट पेमेंट के लिए। और यहाँ पर जो है आप अपना मोबाइल नंबर और एन आर, जैसे यहाँ पर UPI आईडी होता है वहाँ पे N R I C slash fin और यू ई एन नंबर होता है, ठीक है। तो सेम सिस्टम है, इसी कारण जो है कॉम्पैटिबिलिटी में भी उतना दिक्कत जो है वो नहीं आएगा। अब देखिए आरबीआई ने कहा है कि linkage will be a significant milestone in the development of infrastructure for cross border payments between India and Singapore. India and Singapore में देखिए काफ़ी ट्रेड्स होता है। यहाँ पर जो है आप जानते हैं यहाँ करके यहाँ पर जो बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं वो भी सिंगापुर में रजिस्टर्ड हैं, ठीक है। तो इसी कारण सिंगापुर और इंडिया में जो है वो आ, जो है क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स अच्छा खासा होता है। तो इसीलिए जो है इसको, इस सिस्टम को लाया गया है कि इसको और सीमलेस बनाया जाए और जो है इसका कॉस्ट जो है उसको कम किया जाए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ जो हमारी एनपीसीआई है, national payment corporation of India, आप जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। जो भी डिजिटल हमारे यहाँ पेमेंट सिस्टम हो रहा है उस सब का जो है बैकबोन जो है ये यही इंस्टीट्यूशन, यही इंस्टीट्यूशन है। और वैसे ही सेम है वहाँ पर ई एन ई टी एस करके जो है वहाँ पर, जिसको हम लोग बोलते हैं नेशनल, वहाँ वहाँ की है वो नेटवर्क फॉर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र, जिसको एन ई टी एस बोलते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर एन पी सी आई और एन ई टी एस ने क्या किया है, foster cross border interoperability of payments using cards and Q R codes between India and Singapore, ठीक है। तो ये जो है ये एक तरह से इनका जो है, अब देखिए इन लोगों ने क्या कहता है कि अभी तो ये जो आ, मतलब आ, अभी आप रिजल्ट देख रहे हैं, लेकिन एनपीसीआई और एनईटीएस जो है इस पर काफ़ी दिनों से काम कर रही है, ठीक है। और ये जो फर्स्ट सिस्टम है जो UPI और PayNow को हम लोग अभी लिंक कर रहे हैं, ठीक है। आगे होके आगे चल के और भी इकोनॉमिक इंटीग्रेशन या और भी पेमेंट सिस्टम का इंटीग्रेशन हो सकता है, लेकिन अभी जो है ये इसका पहला मूव है, ठीक है। तो एक छोटा सा आर्टिकल था, ये आपके लिए कवर किया गया पेमेंट सिस्टम से रिलेटेड। ऐसा ही छोटा छोटा आर्टिकल जो है हम लोग आगे कवर करते रहेंगे, ठीक है। Okay, thank you.